और दोस्तों कैसे हो, मैं koustav एंड आप देख रहे हो kaustav wifi. तो kaustav wifi में आपका स्वागत है। तो आज का इस वीडियो में हम बात करेंगे जो 120 हर्ट्ज Refresh Rate होता है वो क्या है, एंड दोस्तों इसके साथ साथ जो नॉर्मल यूजर है उसके लिए 120 हर्ट्ज Refresh Rate जो होता है उसके लिए क्या जरूरी होता है। तो दोस्तों अभी के टाइम महीनों में दो से तीन mobile लॉन्च हो ही जाता है। तो दोस्तों इसमें बहुत सारे ट्रेंड रहता है, हाइप रहता है। तो दोस्तों 2020 में एक हाइप आया है जो है 120 हर्ट्ज Refresh Rate. तो 120 हर्ट्ज Refresh Rate क्या होता है, इसका क्या यूज है एंड नॉर्मल यूजर के लिए क्या ये ज़रूरी होता है एंड गेमिंग के लिए इसमें क्या फ़र्क होता है। तो इस वीडियो में हम यही बात पूरा इन डेप्थ कवर करेंगे, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखते रहिए। हमेशा की तरह हम एक बात कहेंगे, आप मेरे channel में नहीं हुए तो प्लीज़ मेरे channel को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए एंड शेयर कीजिए। चलिए वीडियो को आगे बढ़ते हैं। ऑलराइट गाइस, welcome back. तो फर्स्ट आपको जानना होगा Refresh Rate. तो Refresh Rate क्या होता है? एवरी display में, चाहे वो कंप्यूटर है, चाहे वो टीवी है, चाहे वो स्मार्टफोन है, एवरी display में आपको पिक्सल देखने को मिलता है। तो दोस्तों ये पिक्सल बहुत सारे एक जगह में होके एक ब्लिंक होता है, तो वो कितना ब्लिंक होगा एक सेकेंड में वो तैयार करता है जो Refresh Rate होता है। तो एक सेकेंड में सभी फोन में, सभी टीवी में 60 हर्ट्ज आपको देखने को मिलता है। तो मतलब एक सेकेंड में कोई भी पिक्चर एक सेकेंड में इतना बार रिफ्रेश होता है, मतलब ब्लिंक करता है। तो आप जान गए हो जो Refresh Rate होता है वो क्या है। तो जस्ट एन एग्जाम्पल हम लेते हैं वीडियो को। तो आप इस वीडियो को देख रहे हो 50 Frames per second, मतलब एक सेकेंड में आपको 50 स्टील फ्रेम आपको देखने को मिल रहा है। मतलब ये जो कैमरा है, मतलब जिस कैमरा से हम रिकॉर्ड कर रहे हैं अभी, तो इस कैमरा में एक सेकेंड में 50 स्टील इमेज को कैप्चर कर रहा है एंड उसको ही एक प्रोसेस से मोशन बनाया जाता है, उसके बाद आपको ये वीडियो देखने को मिलता है। तो ऐसे ही होता है जो display होता है उनमें भी ऐसे ही काम होता है। मतलब एक सेकेंड में आपको 60 बार उस display को रिफ्रेश होने को देखता है। तो उस टाइम आपका जो भी मोशन रहता है display में वो अच्छा से आपको देखने को मिलता है। तो आप जान गए हो जो Refresh Rate होता है वो क्या है। तो 120 Refresh Rate क्या है, सिंपल है। तो दोस्तों कोई भी अगर display 120 hertz refresh rate support करता है, हर्ट्ज मतलब एक सेकंड में कितना बार वो रिफ्रेश होगा, तो 120 हर्ट्ज Refresh Rate मतलब एक सेकंड में आपका display का जो पिक्सल है वो 120 बार वो रिफ्रेश करेगा, मतलब जो काम हो रहा है उसको रिफ्रेश करेगा। आप अगर गेम खेल रहे हो उस टाइम तो गेम में बहुत सारे मोशन रहता है, तो उस टाइम आपका अगर mobile 120 hertz refresh rate support करता है तो 120 हर्ट्ज बार आपका display रिफ्रेश करेगा। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है, क्या नॉर्मल यूज़र के लिए बहुत ही ज़रूरी है? जो लोग आ, कोई भी मैसेज पढ़ता है, जो न्यूज़ पढ़ता है, कोई वीडियो देखता है, तो उसके लिए क्या 120 हर्ट्ज Refresh Rate बहुत ही ज़रूरी होता है? तो दोस्तों मेरा जो आंसर होगा वो है नहीं, क्योंकि आप अगर आ, कोई भी mobile लेते हो जिसमें 60 हर्ट्ज का display दिया जाता है तो उसमें आप आ, कोई भी न्यूज़, कोई भी वीडियो आप स्मूथली देख सकते हो। एंड अगर कोई भी आप गेम खेलना चाहते हो तो उस टाइम आपके लिए बहुत ही ज़रूरी होता है 120 हर्ट्ज Refresh Rate वाला display.
तो अगर आपके पास पैसा उतना नहीं है तो आप 60 Hz mobile खरीद सकते हो, क्योंकि दोस्तों अभी के टाइम में जो भी display मिलता है वो सब 60 हर्ट्ज में मिलता है। तो दोस्तों कुछ दिनों के बाद मतलब एक दो साल बाद आपको 120 हर्ट्ज वाला जो display है सभी फ़ोन में आपको देखने को मिल जाएगा। मतलब जो चीपर mobile होता है, मतलब बहुत कम दाम में आपको ये 120 Hz display देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों लास्ट में एक ही बात कहना चाहता हूँ, जब कोई भी technology अपग्रेड होता है तो उस टाइम जो पुराना वाला जो technology होता है उसका दाम घट जाता है एंड वो पूरा मार्केट में बहुत ही ईजी तरीके में अवेलेबल हो जाता है। तो यही है जो Refresh Rate होता है, जो 120 Hz वाला जो Refresh Rate वाला display होता है, तो यही है। तो मुझे पूरा उम्मीद है आपको पूरा समझ में आ गया है जो Refresh Rate होता है वो क्या है, 120 Hz वाला जो Refresh Rate है वो क्या होता है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो अभी का भी लाइक कर दो एंड आप मेरे channel में न्यू है तो अभी का भी सब्सक्राइब कर लो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए बाय, Jay Hind, Vande Mataram.